आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ लहसुन की बहुत ही स्पाइसी, टेस्टी, बिल्कुल यूनिक रेसिपी जो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sarika Swad Kitchen में। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम खलबट्टा ले लेंगे और उसमें हम लहसुन डाल लेंगे। लहसुन डालने के बाद अब इसमें हम भुना हुआ जीरा ऐड करेंगे और उसे डालने के बाद अब हम इसमें दो सूखी हुई लाल मिर्च ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा नमक डाल लेंगे स्वाद अनुसार। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम ये देखिए इस तरीके से कूट कर अच्छे से ये पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल तैयार हो चुका है, हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। हमने इसे एक कटोरी में निकाल लिया है। ये बिल्कुल सर्व करने के लिए रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी लगती है, ज़रूर आप एक बार बनाइए, खाने में बहुत ही अच्छा स्वाद है। अब हम सेकंड चटनी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें चार से पाँच हरी मिर्चियाँ डाली हैं, उसके साथ दो लहसुन की कली डाली है। यहाँ पर तीन टमाटर चॉप करके मैंने इसमें ऐड कर लिए हैं और उसके बाद नमक डाल लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इन सारी चीज़ों का एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए तैयार हो चुका है हमारा पेस्ट, बिल्कुल बढ़िया तरीके से जैसा हमें चाहिए। तो चलिए इसे बघार लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन ले लिया है, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लिया है और उसमें जब गरम हो जाए तो मस्टर्ड सीड्स डालेंगे, सरसों के दाने। और जब सरसों के दाने अच्छे से फूट जाए तो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और उसके बाद ये पेस्ट बनाया था, जो चटनी हमने पीस ली थी, उसे हम ऐड करेंगे। और इसे जब तक पानी अच्छे से सूख ना जाए इसका, तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे बढ़िया तरीके से पका लेंगे। ये बहुत ही इजी और टेस्टी चटनी है। ये देखिए इससे इसका सारा पानी सूख चुका है, इसका सारा कच्चापन भी दूर हो चुका है और ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे स्टोर करके बिल्कुल रख के खा सकते हैं और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम बनाएंगे तीसरी चटनी। तो एक बर्तन में मैंने लाल सूखी हुई मिर्चें ले ली और पानी डालकर आधे घंटे के लिए छोड़ दिया है। अब आधे घंटे के बाद अब हम इन्हें लेंगे और एक जार में से ऐड कर लेंगे और इन सारी मिर्चियों को एक थिक पेस्ट बना लेंगे इनका। तो ये देखिए इसका अच्छे से थिक पेस्ट तैयार हो चुका है और अब हम इसे बघारेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैन ले लेंगे और एक बड़ा चम्मच करीब तेल गरम कर लेंगे। और जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो सरसों के दाने डालेंगे और सरसों के दाने डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे जीरा। अब हम इसमें डालेंगे सौंफ, जो इसका टेस्ट और भी बहुत निखर के आएगा। तो और उसके साथ डालेंगे हम सूखी हुई दो लाल मिर्चें और उसके बाद हम डालेंगे लहसुन, जो मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। और मीडियम फ्लेम पे हम अच्छे से इसे भून लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया तरीके से ये गोल्डन हो रही है, इसे सुनहरा होने तक ही भुनना है। अब हम सूखी लाल मिर्च निकाल देंगे और जो हमने मिर्ची का पेस्ट बनाया है, हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने थोड़ा सा उसमें पानी ऐड किया था तो वही पानी है ये। अब हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और अच्छे से बढ़िया से इसे सुखाएँगे। अब इसमें टमाटो केचप डाल देंगे और सब चीज़ों को अच्छे से हम सुखा लेंगे बढ़िया तरीके से। ये देखिए पानी अच्छे से सूख रहा है और टमाटो केचप। उसके बाद हम एक चम्मच करीब चाट मसाला डालेंगे जो बहुत ही चटपटा टेस्ट इसे में लाएगा और उसके साथ कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। ये देखिए हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, पानी बढ़िया तरीके से सूख गया है। अब सर्व करने के लिए ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो ये देखिए हमारी garlic chutney बिल्कुल तैयार हो चुकी है, चटपटी बिल्कुल ही यूनिक स्टाइल में। तो आप भी ट्राई करिए और कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। Thank you, keep watching.